हेई गाईज, what is up? क्या हल चाले हैं आफ लोग के और दोस्तों आज हम यहाँ पर रिव्यू करने वाले हैं OnePlus के नए ने ने क्वेंड का जिसका नाम है OnePlus Bullet Wireless Z2 इससे पहले OnePlus ZZ Base Edition यह जो नेकबंड से OnePlus की तरफ से काफी पॉपुलर नेकबंड थे लेकिन अब यहाँ पर उन्होंने एक और नेकबंड लाँच के हैं जो कि है OnePlus Bullet Wireless Z2 और यह जो नेकबंड है OnePlus इसे अडविटाइज कर रहा है Beyond Basic तो बेस ही उन्होंने हाँ पर ज्यादा इंफिसाइज किया है तो इस नेकबंड में हाँ पर एक्सपेक्टेड है कि बेस का जो लेवल है वो काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इंडियन उसको बेस जाला पसंद होता है तो आज की उड़ो में हम यहाँ पर OnePlus Bullet Wireless Z2 की अन्बॉक्सिंग करेंगे इसको मैं टेस्क करूँगा और यह बताऊँगा कि इनकी जो साउंड कॉलिटी है वो कैसी है क्योंकि इसका प्राइज भाई ऑविसली दो हजार रुपे के नीच है तो दो हजार रुपे में आपको यह लेनी चाहिए या फिर नहीं तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते ह वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का कॉंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो अब स्टार्ट करते हैं वाई अन्बॉक्सिंग से तो यह रहा हमारा वनप्लस बुलेट वारलस जी टू का बॉक्स और हर बार की तरह वनप्लस का जो ब्रैं फिल्ट वारलस जी की तरह यह देख यह तरह से डिजाइन है लेकिन इसको आगे देखेंगे उसके लावा जो बॉक्स काॉंटेंट उसे ऐां पर चैक कर लेते हैं तो बॉक्स में एक और चोटा सा बॉक्स और इसमें आपको इसकी जो यूजर मैनूल देखने को मिल पर वो है रेड केबल क्लब का कार्ड तो यह तो थे बॉक्स के कॉंटेंट लेकिन अब आते हैं हमारे वन प्लस बुलिट वायरलेस जी तू की तरफ तो जैसे मैंने आपको शुरू में बता है कि इन नेक बेंड का जो डिजाइन है काफी अत्तक सिमिलर है जैसे वन प्लस के वायरलेस जी ते और यहां पर भी उसी तरह का आपको डिजाइन देखने को मिलता है प्लस्तिक बिल्ट क्वालिटी है लेकिन जो प्लस्तिक क्वालिटी है वो काफी अच्छे घासी है मैट टाइप की फिनिशिंग है और उसके लावा यह जो नेक बेंड है काफी लाइट है तो अराउंड 26 ग्राम के गड़ी भी इनका वेट है उसके लावा गर मैं इसके ओवर्यू की बात करूं तो राइट साइड में जैसा आप देख सकते हो आपको यहां पर फंक्शन बटन देखने को मिलते हैं तो प्लस मैनस का बटन है वॉल्यूम घटाने बढ़ाने के ल नहीं को मिलती है और डिजाइन वाइस काफी सिंपल सही है जादा है यहाँ पर कोई फ्लैशी डीजाइन नहीं है उसके लावा नेक बैंड है जैसा लिज वा सबते हैं चिश्चन गाउles बिम करते हैं तो अर्वांड पर यहां पर प्रॉल्बलम नहीं होगी और यहां प्य तो यहां पर हमेशा कि तरह से Orange 2 वो ट्याइन की तरह से चाहे वो एए वो टी वहीं यो विजाइन देखने से चantry एच से आपको तो ऐसा है आपको यहां पर देखने को मिल रहा है और यह इन यह पर यह पर दिजाइन है और है पर तो तीस घंटे का playback time मिलता है, यह 50% volume पे है, जो की brand का कहना है, लेकिन real life कैसा है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे, और उसके लाबा जो earbuds में आपको यहाँ पर 12.4 mm का driver मिलता है, थोड़ा सा odd number है, लेकिन 12.4 mm का driver मिलता है, इसकी sound quality कैसी है, उसको भी हम आगे तो यहाँ पर इस प्लैश प्रूफ है, वाटरूफ नहीं है, और यहाँ पर जो इसमें fast charging मिलती है, तो 10 मिनट अपर चार्ज करोगे, तो आपको 20 घंटे का playback time मिलता है, तो यह बी कापी अच्छी बात है, लेकिन अब एक बार इसको अपने phone के साथ पेर कर लेता हूं, और इसके जो functionality है, और उसके बाद इसकी sound quality है, तो इस neckband को अपने phone के साथ पेर करने के लिए, अगर आपके बास OnePlus का device है, जो कि आज कल बहुत कम लोगों के पास होता है, क्योंकि उन्होंने अपना price बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है, अपने phone का आप कोई budget में नहीं आते है, तो यहां पर अगर आपके पास अपने OnePlus का phone है, तो यहां से automatically detect कर लेता है, अगर आप यह जो earbuds है, इस तरह से detach करते हो, लेकिन अपके बास अगर दूसरा phone है, तो आपको अपने phone की setting में जाना है, ब्लूटर डिवाइस पर करना है, और यहां पर पेर आपको डिवाइस करना जिसका advantage आपको आइफोन में ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन यहां पर आपको दिया हुआ है, लेकिन एक बार यह जो neckband आपके phone के साथ अगर पेर हो गए है, तो अगर आप यह जो earbuds है, इनको अटाच करते हो, तो जल्दी से disconnect हो जाते है, वाप यह से हटाता हूँ, तो देख सकते हो, जल्दी से यहां पर connect भी हो जाते है, तो connection यहां पर काफी fast है, Bluetooth 5.0 है, तो neckband हमारे phone के साथ pair हो गए है, और connection यहां पर काफी fast है, कोई यहां पर issue नहीं है, जैसे मेरे वाला OnePlus का device है, तो और भी यहां पर seamless connectivity है, यहां पर options देखने को मिलेंगे, लेकिन आ जाएगा previous song पर जाने के लिए, इसी button को आपको तीन बार tap करना है, तो यहां पर previous song पर आजाता है, volume घटाने के लिए, obviously यहां पर प्लस माइनस का यहां पर button दिया ही गया है, और उसके लावा Google Assistant Siri अक्सेस करने के लिए, यहां पर कोई button नहीं है, तो वो यहां पर missing है, तो buttons buttons जो है, वो यहां पर काफी बढ़िया है, काफी clicky से है, rub rice है, यहां पर texture है, तो buttons मुझे काफी बढ़िया लगे है, लेकिन आप एक बार मैं इस पर थोड़ी देर music सुनूँगा, videos देखूँगा, call वगरा लूगा, और उसके बात बताऊँगा, इनकी जो sound quality है, वो कैसी ह करने के बाद, सबसे पहले बोलूँगा कि यह जो neckband है, यह जो ear buds है, इसका comfort level है, वो मुझे काफी बढ़िया लगा है, काफी अच्छे से कानों में fit हो जाते हैं, कोई यहां पर problem नहीं है, काफी देर तक आप इस पर music बढ़िया कर सकते हो, और यहां पर neckband है, यहां पर neck around काफी soft है, comfortable है, light weight है, जैसे, और यहां बता चुका हूँ, 26 gram के गरीब है, तो पता भी नहीं लगता है, आपने यह पहना हुआ है या फिन नहीं, और उसके लावा magnetic है, तो जब भी आप नहीं सुन रहे हो, तो आपके कानों में से नहीं निकलेगा, लेकिन अगर मैं बात कर यह थे OnePlus Bullet Z Bass Edition, और उसमें आपको जो बेस का लेवल है, वो थोड़ा ज्यादा enhance देखने को मिलता था, और काफी अच्छे गासे, popular भी हुए थे, बहुत सारे लोगों को इंडिया में बेस ज्यादा पसंद है, लेकिन यह जो neckband है OnePlus Bullet Wireless Z2, इसमें आपको जो बेस का लेवल है, यहाँ पर जो bass edition थे, उससे भी मैं बोलुआ है कि double, triple देखने को मिलता है, बहुत ज़ादा bassy, boomy यह जो neckband है, अगर आप बहुत ज़ादा ऐसे bass lover हो, bass head हो, तो definitely आपको यह काफी साही लगेंगे, लेकिन bass ज़ादा होने की वज़ाए से, यहाँ पर जो mid frequencies हैं, जिसमें vocals औ और जैसे dialogues वगरा रहते हैं, वो काफी हद तक दब जाते हैं, no doubt bass की quality काफी बढ़ी है, अगर आपको EDM जैसे songs वगरा पसंद है, pop अगर आप songs सुनते हो, तो आपको इसमें जो sound की quality काफी अच्छी लगेगी, लेकिन जैसे मैंने बोला, जो vocals हैं, वो काफी दब जाते हैं, और यहाँ पर जो low frequencies हैं, जिसमें यहाँ पर instruments वगरा रहते हैं, तो उनमें जो sound separation है, वो भी बोलो है, ठीक ठाक है, अगर आप बहुत जादा high volume पर सुनते हो, तो distortion आपको यहाँ पर सुनने को मिलता है, तो quality wise, sound quality wise, मैं इतना जादा OnePlus Bullet Wireless Z2 से से इतना जादा इंप्रेस नह है, detail अच्छी खासी होनी चाहिए, richness जो होती है, sound में, वो यहाँ पर मुझे ज्यादा बेटर लगती है, लेकिन ऐसे यहाँ पर आपको sound quality सुनने को मिलती है, बहुत जादा boomy bass है, यहाँ पर sound quality सुनने को मिलेगी, जिसकी विजए से आपको quality रहती है sound में, या फिर richness रहती लेकिन वो सिरफ यहाँ पर आपको oneplus के devices के साथ देखने को मिलती है, नॉर्मल अगर डिबाइसी में आप इस नेक बेंड को यूस करे हो, तो यहाँ पर आपको latency है, किसी भी normal नेक बेंड की तरह देखने को मिलेगी, तो कोई यहाँ पर special आपको low latency mode नहीं दिया गया है, त लेकिन अगर आप इसको calling के लिए लेना चाहरे हो, तो calling के इसाब से यहाँ पर यह जो neckband है, काफी सही है, लेकिन अगर आप इसकी mic की quality सुनना चाहते है, तो वो में आपको सुना जाता हूँ, तो अब ही जो वहाँ आप सुन रहे हो, यह मेरे caller mic से सुन रहे हो, जैसा आप सुन सकते हो, लेकिन अब मैं इसका mic से switch कर देता हूँ, तो अब जो वहाँ आप सुन रहे हो, वो सुन रहे हो, यहाँ पर OnePlus Bullet Wireless Z2 के microphone से, और microphone की quality यहाँ पर neckband से काफी सही रहती है, कोई यहाँ पर problem नहीं होती, क्योंकि मुझे काफी pass मे रहता है mic, और यहाँ पर अगर quality वो आप मुझे comment करके बताओ, तो यह है OnePlus Bullet Wireless Z2, जैसे मैंने बोला यार, अगर आपको बेस बहुत जादा पसंद है, बैटरी आपको काफी अच्छी कासी चाहिए, fast charging आप चाहते हो, तो यहाँ पर कोई प्रब्लम नहीं है, 2000 के price point में, अगर आप कोई बेस हेवी neckband ढूंड रहे हो, तो आप इसकी तरफ जा सकते हो, तो आपको कैसे लगे, यह OnePlus Bullet Wireless Z2, यह आप मुझे comment करके बताओ, आपको बेस जादा पसंद है, तो वो भी मुझे आप comment करके बताओ, और अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो वीडियो लाइक कर देना, औ तो इस चानल को सब्सक्राइब कर लो, तो मिलते हैं इसी तरह के एक और exciting वीडियो के साथ, और मैं आपको वीवाग भी बाहए.